तो चलिए आज बनाते हैं masala paneer और वो भी घर पे और बहुत ही इजी तरीके से। तो चलिए फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें चाहिए दूध। तो यहाँ पे मैंने 500 सौ दूध लिया है। हमें यहाँ पे जिसमें ज़्यादा फैट हो वैसा वाला दूध चाहिए, तो यहाँ पे मैंने वही ले लिया है और उसको गर्म करने के लिए रख देंगे। तो ये देखिए मैंने उसको गर्म करने के लिए रख दिया है। अब उसमें एक उबाल आने देंगे। एक उबाल आए फिर गैस को स्लो कर देना है। अब इसके अंदर ऐड करेंगे नमक और काला नमक। ये दो मैंने हाफ हाफ टी स्पून लिया है और इसके अंदर ऐड करेंगे ज़ीरा और काली मिर्च, ये भी मैंने हाफ टी स्पून लिया है। और अब इसके अंदर ऐड करेंगे चिली फ्लेक्स और हरी मिर्च। तो यहाँ पे हरी मिर्च को मैंने बारीक चॉप करके लिया है, इसका भी मेजरमेंट हम सेम ही रखेंगे। और अब इसको डालने के बाद उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब इसके अंदर ऐड करेंगे विनेगर। तो यहाँ पे विनेगर के अंदर मैंने पानी ऐड किया है। और अब विनेगर और पानी का मिक्सर इसके अंदर ऐड करेंगे और उसको कंटिन्यूसली चलाते रहेंगे। तो इस तरह से हमारा दूध जो है फट जाएगा और ये paneer बन जाएगा। तो ये देखिए अच्छे से हमारा दूध फट चुका है। और अब लास्ट में ऐड करेंगे धनिया। धनिया हम लास्ट में ऐड करेंगे ताकि उसका कलर एज it is रहे। और अब उसको मिक्स कर लेना है और अब हम गैस बंद कर लेंगे और अब इसको छान लेना है। तो एक स्टेनर लिया है मैंने और उसके अंदर एक मलमल का कपड़ा रख दिया है और उसको छान लिया है। तो इस तरह इसको छान लेना है। और अब छानने के बाद उसको हम निचोड़ लेंगे। तो अब उसको एकदम प्रेस करके अच्छे से उसको निचोड़ लेना है, सारा पानी हमें निकाल देना है। तो ये देखिए इस तरह से उसको निचोड़ लेंगे और एकदम सारा पानी उसमें से हम निकाल लेंगे। और अब जो बचा कुचा पानी है उसको निकालने के लिए हम इसके ऊपर एक भारी वजन रख देंगे और उसको एक दो घंटे के लिए छोड़ देंगे। तो एक दो घंटे में अच्छे से सारा पानी निकल जाएगा। और ये देखिए हमारा paneer एकदम रेडी है। तो इस तरह से हम घर पे ही इजीली masala paneer बना सकते हैं। तो है ना बहुत ही ईजी रेसिपी, तो आप भी घर पे एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो चलिए आपको मैं इसको कट करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए इसके पीसेस भी एकदम अच्छे से निकल आएंगे। तो ये देखिए बहुत ही ईजीली कट हो रहा है और एकदम परफेक्ट कट हो रहा है। तो इसको आप ऐसे भी खा सकते हो या फिर कोई सब्जी या फिर कोई स्टार्टर में भी आप इसको यूज़ कर सकते हो। तो आपको आज की ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्णा।